नेक्स्ट क्वेश्चन 2002 का सवाल है। Question says one car moving on a straight road covers one third of the distance with 20 kilometre per hour and rest with 60 kilometre per hour. सवाल है एवरेज स्पीड क्या होगी। चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं ना। सवाल सिंपल है, यहाँ पे सिनेरियो ये है कि आपकी कोई एक कार है, उसने टोटल डिस्टेंस जो भी ट्रैवल किया है सो एस बाई थ्री तो ट्वेंटी से कवर किया है और S two S by three जो है वो सिक्सटी से कवर किया है। हमें बताना है एवरेज स्पीड क्या होगी। ना कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पे गलती ये करते हैं कि वो फटाफट वो फॉर्मूला है twice V one V two divide by V one plus V two ये अप्लाई कर देते हैं, ये यहाँ अप्लाई नहीं होएगा। फॉर द सिंपल रीज़न ये फॉर्मूला तब है जब दोनों का डिस्टेंस ट्रेवल जो आपके दोनों इंटरवल हैं उन दोनों की वैल्यू सेम हो, तो ये फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई नहीं होएगा। यहाँ पे हम लिखेंगे जो आपकी एवरेज स्पीड है आ, उसको लिखेंगे हम total distance travel divided by total time taken. Now total distance travel तो आपका टू एस बाई थ्री और एस बाई थ्री मिला के एस हो जाएगा। अब हमें बस टाइम की वैल्यू बतानी है। टाइम के लिए अपने को बचपन में ये पढ़ा था, याद है, S is equal to U T होता है, which implies T is equal to S by U होएगा। तो यहाँ पे अगर हम टाइम टी की वैल्यू देख रहे हैं वो आएगा आपका T one plus T two, और जो टी वन है इसकी वैल्यू होएगी आपकी डिस्टेंस ट्रेवल है वो हो गया आपका एस बाई थ्री और उसको आप डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी से, प्लस ये आएगा two S by three multiplied by यहाँ पे आपकी यू की वैल्यू है सिक्सटी, ये आपका टोटल टाइम हो जाएगा। ना इसमें से एस बाई थ्री और ज़ीरो तो आपका एस बाई थर्टी है, तो आपका एलसीएम मतलब इससे बाहर आ गया, अंदर बचा एस बाई थ्री हमने कॉमन ले लिया है तो ये बचा वन बाई टू, ज़ीरो भी इसका कॉमन ले चुके हैं, प्लस ये बचेगा आपका एस बाई थ्री, ज़ीरो आ गया वन बाई थ्री, नहीं एस भी बाहर चला गया, हालाँकि बिकॉज ये टू से हमने कैंसिल करके इसको थर्टी कर दिया है, सो ये थर्टी हो गया, थर्टी बाहर चला गया, एस बाई थ्री बचा है। ना इसको अगर हम एलसीएम लेंगे तो इसका एलसीएम आएगा सिक्स, ये हो जाएगा यहाँ पे थ्री टू, सो ये हो गया five by six multiplied by S by thirty, so इसकी जो वैल्यू होगी फाइव कैंसिल हो जाएगा, तो ये बचा आपका एस बाई थर्टी सिक्स, ये आपका टोटल टाइम आ गया। नाउ आपकी जो एवरेज स्पीड आएगी, एवरेज स्पीड उसके लिए आप लिखेंगे total distance travelled which is S divided by time taken S by thirty six, thirty six ऊपर चला जाएगा, सो थर्टी सिक्स किलोमीटर पर आवर ये आपकी फाइनल वैल्यू हो जाएगी। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं option number D thirty six kilometre per hour would be the right answer.